आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाऊ डाउनलोड नाउ दिखेंगे कुशन देगा अब बोट कवर से round trip journey तो दिखें जहां से जैसे की बोला जा रहा है कि बोट है वो cover करती है round trip journey in a river ठीक है एक रिवर में in a certain time जाती है और वापिस आती है ठीक है इस ऐसे बोला की जा रहा है कि if इट स्पीड स्पीड इन रिएयद वॉटर इस डबढ़ंट उसको डबल कर दिली जा रहा है ठीक है पहले त्थाईंस ले लीजिए कि इसी या procent को डील ले लिजिए ठीक है तो बोट जो है कवर करती है round trip journey in a river in a certain time एक certain time period में if the speed in still water is doubled let the speed of boat of boat in still water still water जो speed है बोट की still water में if speed in still water वो x माल लेते है x km पर ठीक है उसको double करती है जाता है और stream की जो speed है उसको triple करती है and speed of and also speed of stream is tripled और stream की जो speed है उसको आप ले लिजे y km पर आवा let the speed of let the speed of stream y km पर और ये distance अदी ठीक है और फिर का जा रहा है इट वूड टेक दा सेम टाइम फॉर दा राउंड ट्रिप जर्मी ये सेम लेती है और ये इसा की कुश्चन में का जा रहा है कि अधिक है जानी कि एक स्पीड को आप डबल कर दे रहे हैं एक को ट्रिपल कर दे रहे हो लेकिन राउंड ट्रिप जर्णी में सेम टाइम लगता है तो रेश्यों आट करना है बोट की स्पीड का और श्टील वाटर का चलिए हम अपर स्ट्रीम डाउन स्ट्रीम पहले जो डिस्टेंस है डिस्टेंस अपॉन स्पीड की बात कर लेता हूं यह बात कर रहा हूं मैं जब मैं डाउन दा स्ट्रीम जा रहा हूं डाउन दा स्ट्रीम तो इसमें बोट की स्पीड और स्ट्रीम की स्पीड जुडेगी plus d upon इस पर minus होज़ेगी कि क्योंकि आप opposite direction में जा रहे हो और ये equal है किसके distance जो total distance उसने cover करनी है और upon में जो double कर दिया गया किसको double कर दिया 2x ये ले लिजे और 3y इसको ले लिजे double किसको किया still water में जो speed है बुला जा रहा है speed in still water is double तो 2x plus 3y और plus d upon 2x minus 3y ये जाएगा d को cancel कर दोगे आप जाएगा 1 upon x plus y कॉमल लेके cancel होगे 1 upon x minus y is equal to 1 upon 2x plus 3y plus 1 upon 2x minus 3y cross multiply करिए ये जाएगा x minus y plus x plus y upon x plus y into x minus y equal to 2x minus 3y cross multiply करने पे 2x plus 3y upon 2x minus 3y into 2x plus 3y ठीक है y y cancel करिए 3y 3y cancel हो जाएगा तो ये आगे 2x upon x square minus y square equal to 4x upon 4x square minus 9y ये formula लगा दिया हमने हैं a square minus b square का 2 to the 4 x x cancel हो जाएगे ये 2 आगया cross multiply करेंगे तो आजएगा 4x square minus 9y square equal to 2 multiply करेगा तो 2x square minus 2y square ठीक है इसको बला लीजे इदर 2x square को तो minus हो गया तो 2x square ये उदर चला गया तो 9 plus का और 2 minus हो गया तो 7y square तो speed देखे किसकी ratio किसका पूछ रहा है ratio of speed of boat ठीक है तो speed of boat को उपर रखिएगा तो x को यूपर रखना है तो x square upon y square equal to 7 upon 2 तो यह जगा x upon y equal to under root 7 upon 2 और यही इसका ratio होगा ठीक है जी जो हमसे पूछा गया है so I hope कि आपको कोई question समझाया होगा x upon y ratio under root 7 upon 2 ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भरोसा आज जी डाउनलोड करे doubtnet आप यह WhatsApp कीजिए अपने doubts 84444 सूपर